तीन क्रमागत संख्याओं लिखा है, सवाल है उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुरनफल कितना होगा कितना होगा जिनका योग 39 है यह ऐसे कोशन आ गया पहला अप्शन है 1224 दूसरा अप्शन है 1988 मतलब उसका उल्टा पूछ लिया तीसरा अप्शन है 2184 और चौथा अप्शन है 2416 यह चार अप्शन है उन तीन क्रमागत संख्याओं का प्रोडेक्ट क्या होगा फाइंड दा प्रोडेक्ट ऑफ थीरी कॉंजिगेट कॉंजिगेट नंबर्स जिनका योग 39 है जिनका सम कितना है 39 सम है पहला अब इसी बताओ पिछली बार हम देख रहे थे तीन का मेल्टपिल इसका मतलब जो सम है वो तीन का मेल्टपिल है तो इसको हम तीन से डिवाइड कर देंगे जो सम है उसको तीन से डिवाइड कर देंगे कितना आएगा तेरा आएगा अब इसके क्यूब के पास होना चाहिए क्यूब के पास और तेरा का क्यूब कितना होता है 297 होता है अब 297 के पास कौन है ये भी नहीं है ये भी नहीं है ये भी नहीं है है तेरा का क्यूब अच्छा ऐसे अगर लगाना हो तो आर कितना कठीन है एक्स प्लस वाई प्लस जेड बराबर आपको दिया 39 आपको एक्स गुणे वाई गुणे जेड निकालना है अब बताओ जिस बच्चे के पास कॉमन सेंस नहीं होगा को यहां से यहां कैसे जाएगा कोई रूल नहीं है इसका क्यूब करोगे कोई मतलब नहीं है क्या करोगे आपको सिर्फ और सिर्फ दिमाग लगाना है क्या लगाना है दिमाग लगाना है अगर दिमाग नहीं ऐसे ही कोश्चन पेपर में पूछे जाते हैं जहां पर आपको mind का use करना है तुन तीन क्रमागत संख्याओं का product कितना होगा जिनका sum कितना है 39 है क्या कि आपने 39 को 3 से divide कर दिया कितना आ गया 13 आ गया 13 का cube कितना होता है 2197 अब आपने option में देखा कि 2197 के पास कौन सा है बस पहला option है वही answer और satisfy करना है तो इसमें तेरा मानस कर दो कि क्यूप में से तेरा और मानस कर दो सीदा सीदा वही answer आ जाएगा कि क्यूप में से वही number फिर हटा दो क्यूप में से वही नंबर फिर पास तो तेरा माइनस कर दो तो सीधा सीधा वही एंसर आ जाएगा क्लियर है कुश्चन पूछे कि बताओ भाई m3 प्लैस 1 अपान m3 बराबर 702 है तो यार ये बताओ m-1 अपान m का मान क्या होगा मान गयत करो और इसकी आप्शन दे दिया अन्डरोड 79 दूसरा आप्शन अन्डरोड 85 तीसरा आप्शन अन्डरोड 77 चोथा आप्शन अन्डरोड लेलो कोई आप्शन 83 अब यह कोश्चन आ गया पेपर में और बच्चों ने सोचा अरे यह तो इलजबरा का सवाल है यह कोश्चन इलजबरा का नहीं है यह इसमें वायरेबल तो आ गया इसका मादब थोड़ो इलजबरा हो गया यहां पर यह कोश्चन तुमारा क्यूब से है किस से है? क्यूब पर है क्या क्यूब पर है? जहां से सुनो कभी भी अगर हमें क्यूब में कोई स्टेट्मेंट दिया है कभी भी हमें क्यूब में स्टेट्मेंट दिया है तो उससे हम अगर हमें M प्लस 1 अपान M निकालना होगा तो हमें देखना होगा यह नंबर किसके क्यूब के पास है यह नंबर किसके क्यूब के पास है अब सूच के बताओ किसके क्यूब के पास है 9, 9 का 739 होता है 8 का 512, 9 739 10, 1000 मतलब बिल्कुल 9 के क्यूब के nearest है बहुत नजदीक तो 9 लेना है यह हो गया 9 यहां तक आगे अब यहां से हमको माइनस पे आना है यहां से हमको माइनस पे आना है तो कैसे आओगे बहुत ध्यान से सुनो अगर हमें m प्लस वन अपान m बराबर x दिया है तो m माइनस अगर हमें m प्लस वन अपान m बराबर x दिया है तो m-1 upon m बराबर होता है under root x square minus 4 ये बहुत कठी नहीं है तुमारे लिए क्यों? इसी से बना है square कर लो अगर जिसको न याद हो वही square कर लो m square plus 1 upon m square plus 2 बराबर 81 तो m square plus 1 upon m square बराबर 79 अब m minus 1 upon m का square कर लिया बस समझ गए? तो इसका m square plus 1 upon m square minus 2 बराबर ठीक ये हो गया इसका मान कितना है? 79 79 minus 2 कितना है? 77 square हटेगा root लग जाएगा तो m minus 1 upon m अगर formula नहीं आद है आपको इससे कर लेना है कितना answer आएगा? root 77 answer आजाएगा क्या इस्तिमाल करना पड़ा? algebra? नहीं cube इस्तिमाल करना पड़ा ये किसके cube के पास है? किसके cube के पास है? तो इस 709 709 के cube के पास है तो आपको ऐसे सोच लेना है हाँ? चलो p cube प्लस 1 अपान p cube is equal to दे रखा है 1692 हमें निकालना है p minus 1 अपान p का मान ये बताता है चलो जलती से बताओ अब इब बताओ किसके cube के पास है? ये किसके cube के पास है? cube सभी याद कर लो आज हम बताया दे रहें ये 12 के cube के पास है 12 का 1728 होता है 11 का 1331 होता है तो सबसे 13 का 297 होता है सबसे पास किसके है? 12 के है सबसे नेरेस्ट किसके है? तो यह 12 के cube के पास है तो P plus 1 upon P बरावर 12 फिक्स हो गया इसका जो base होगा वो यहाँ आजाओ P plus 1 upon P इसी से यह बना होगा इसी से यह बना होगा यह जिससे बना है उसको उतार के वही ले आओ जो चीज उपर है उसे उतार के नीचे ले आए मतलब यहाँ से इसको नीचे ले आए किलिर है अब हम यहाँ से माइनस पर आएंगे तो कैसे आएंगे बताओ इसका cube जो solve करेंगे तो अभी क्या समझाए है 12 का square 144 माइनस 4 बरावर अंडर रूड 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 कितना आएगा रूड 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 2 रूड पैतिस यह एंसर क्यूब रूड क्यूब रूड घनमूल अब इसको solve करने के लिए क्या होना चीए देखो आपने अभी बताया 1 का cube 1 होता है 2 का cube 8 होता है 3 का cube 27 होता है 4 का cube 64 होता है 5 का cube 125 होता है 6 का cube 216 होता है 7 का cube 343 होता है 8 का cube 512 होता है 9 का cube 731 होता है अब देखो इसमें क्या आई वाई क्या आपको सीखना था इसमें देखा आपने 1 के लिए तो 1 ही है 2 के लिए 8 भी हा रहा है और 8 के लिए 2 ही आ रहा है तीन के लिए सीधा सीधा साथ आ रहा है साथ के लिए तीन आ रहा है चार के लिए सिर्फ चार आ रहा है पांच के लिए सिर्फ पांच आ रहा है छे के लिए सिर्फ छे आ रहा है नो के लिए सिर्फ नो आ रहा है यह चीज के लिए रहा है अब आपको कुछ नंबर से देते हैं जो हमें क्यूब निकालने हैं ठीक, क्यूब रूट निकालने हैं अब उनके क्यूब आपको पता होने चाहिए जैसे मालो आपके पेपर में आ जाए पहला कोश्चन आप से पूछे 1728 का क्यूब क्या होगा क्यूब रूट निकालना है अभी कुछ और एक जामबल आपको हम देते हैं ठीक है, पहले इसको निकालो 1728, तो कैसे निकालोगे 8 के लिए क्या होता है 2 होता है 8 के लिए क्या होता है 2 होता है, 3 नंबर हटाओ यह हटा दिया अब एक के लिए एक ही क्यूब लेना है यह किसके क्यूब के पास एक इसलिए 12 हो गया कितना हो गया, 12 इसको नोट करो, बता रहे हैं इसको नंबर है 74088 चलो, इसको बताओ पहला कुश्चन दूसरा यह है तुमारा 31, 44, 32 इसको बताना है एक और ले रहे है तीसरा दो हजार 2376 यह जो है यह क्यूब दिया है हाना एक और ले रहे है यहां दिखेगा नहीं चलो अब शाइन तीन को लगाओ हाना अब तीन को कैसे लगाओगे ध्यान से देखो यहां आठ के लिए क्या इस्तेमाल करोगे आठ के लिए आठ के लिए इस्तेमाल करोगे टू तीन नमबर हटा दो यह आई बास समझ में आठ के लिए क्या इस्तेमाल करोगे टू अब 74 किसके क्यूब के पास है इसमें दो नमबर नहीं लेने 74 है तुमारा 4 के क्यूब के पास 5 का 125 होगा इससे जादा हो जाएगा तो 4 का क्यूब लेना है ये 42 ठीक ऐसे देखो यहाँ 2 के लिए क्या लिखोगे 8 कितने नमबर कट कर दोगे 3 किसके पास है 313 7 का क्यूब 343 होता है 7 का इससे जादा हो जाएगा हमें छोटा लेना है 6 68 ऐसे इसको देखो 6 के लिए क्या इस्तेमाल करोगे 6 कितने नमबर कट कर दोगे 3 2000 किसके पास है 12 का 1728 होता है 13 का 279 होता है 13 क्यूब कितना होता है 2197 तेरा का क्यूब 2197 तो 12 के पास लेना है 126 हो गया समझ गए 126 यह तीनों समझ गए नहीं समझ गए जल्दी से बताओ अब मैं एक मिटा करके आप के लिए दे रहा हूं तोगि आप अपने होम में बैठे हैं तो होम वर्क है 401 96 इसका आपको बताना है इसका क्यूब रूट क्या होगा चलो जल्दी से बताओ पहला ओप्शन 153 दूसरा ओप्शन 159 तीसरा ओप्शन 147 और चौथा ओप्शन 149 चलो जल्दी से बताओ इसमें कौन से अंसर सही होगा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा 9 के लिए 9 होता है तीकी नंबर कट अब यह तुम्हारा नंबर किसके पास है इसमें जो है 40 और 19 यह तुम्हारा किसके क्यूब के पास है 15 का होता है कितना? 33, 75 15 का जो क्यूब होता है 33, 75 होता है है ना? और 16 का जो क्यूब होता है और 46, 96 होता है यह, 46, 96 46, 96 इससे ज़्यादा हो गया तो हमें क्या लेना है? 15 लेना है तो 15 लगा देना है तो 159 एंसर जाएगा 159 यो नीट प्लेस नहीं दिखा उपर heading नहीं दिख रही होगी चलो बहुत उपर कर दिया मैंने चलो देखो यो निट प्लेस इसको बोलते हैं इकाई का अंक इकाई का अंक इसको कैसे निकालते हैं? सबसे पहला पॉइंट है कैसे निकालते हैं कैसे निकालते हैं, कैसे इसको निकालते हैं, देखो, पहला नियम तुम्हें पहला पॉइंट याद अठना है, कि 1, 5, 0, 1, 5, 6, इनके नंबर, ये नंबर लास्ट में अगर है, ये नंबर लास्ट में अगर है, 1, 0, 0, 1, 5, 6, अगर लास्ट में हैं, का योनिट डिजिट सेम रहता है, सेम रहता है, पावर चाहे कुछ भी हो, पावर चाहे कुछ भी हो, अब ये क्या बात बोला भाई, अब देखो, लिखा था, 3, 7, 2, 6, की पावर, 9, 8, 7, 4, बताना था, योनिट डिजिट बताओ भाई, योनिट डिजिट बताओ, अगर ये आखरी में 6 है, मैंने कहा, ये नंबर कभी भी आखरी में है, लास्ट में अगर कभी भी ये नंबर है, तो उसका unit digit कभी भी change नहीं होगा इसका unit digit 6 है तो 6 ही रहेगा कुछ भी कर लो पदलेगा नहीं यहाँ 6 है तो यहाँ क्या रहेगा 6 ही रहेगा का unit digit सेम रहता है power चाहे कुछ भी हो बात आई समझ में इस चीज को note करो चाहे ऐसे लिखाओ 3, 4, 5 की power 9, 3, 7, 2, 8 कितना अभी बड़ा नमबर लिख दो क्या रहेगा unit digit इसका unit digit क्या रहेगा 5 ही रहेगा no change तो ऐसे कितने नमबर हैं ऐसे 4 नमबर हैं कौन कौन से 0, 1, 5, 6 0, 1, 5, 6 यह 4 नमबरों का unit digit कभी change नहीं होगा नहीं होगा तो नहीं होगा ठीक चला नमबर 2 क्या इसमें है अब दोखो 0 की बात हो गई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इतने नमबर हैं सहे तो वहाँ से नहीं दिखा आपको 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इतने नमबर अब हमने इसकी बात कर ली इसकी बात कर ली इसकी बात कर ली इसकी बात कर ली मतलब चार नमबरों की बात कर ली अब देखो दूसा नियम क्या है 4 की पावर अगर even नमबर है even को बोले तो इसको हिंदिम बोलते हैं समसंख्या तो 4 के लिए 6 हो जाता है अगर 4 की पावर odd नमबर है odd को बोलते हैं बिसम संख्या इसके लिए क्या हो जाता है वही सेम रहता है बदलते ही नहीं है पहली करडिशन अगर 9 की पावर संख्या है तो 9 के लिए क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा और 9 की पावर अगर बिसम है बिसम को इंगलिसम बोलते हैं odd इसको even बोलते है तो 9 के लिए क्या हो जाएगा वही 9 रहेगा ये दूसरी बात समझ लो अब जैसे माल लो लिखा है 3, 4, 9 की पावर 7, 2, 8, 9 अब भईया आपको बताना है unit place बताईए तो बेटा आपको क्या देखना है उपर की पावर सम है या बिसम अब जो बच्चा सम भी सम नहीं जानता है वह आज के दोर में नौकरी पाने लाइक है क्या नहीं पाने लाइक है तो इसमें बताव सम भी सम फिर भी हम आपको चिकाए दे रहे हैं सम वह संख्या होती है जो 2 से कट जाती है और बिसम वह होती है जो 2 से ना कटे और नमबर वह नमबर होता है जो 2 से ना कटे ठीक तो यह 2 से नहीं कटेगा भी या 9 9 कटेगा 2 से नहीं कटेगा मतलब बिसम है और 9 की पावर बिसम है तो 9 ही रहेगा No change आंसर कितना? 9 अच्छा जैसे लिखा है 3, 7, 4 बार बार वही 3 9, 7, 4 की पावर लिखा है 3, 6, 2, 3, 6, 5 हमको बताना था unit digit क्या करेंगे बताओ 4 पहचानों पावर कैसी है? sum है की बिसम है पावर कैसी है? पावर है बिसम पावर कैसी है? पावर है बिसम और विसम पर 4 क्या होता है विसम पर 4, 4 रहता है अंसर 4 क्या बात आई समझ में सम पर और विसम पर क्या पर स्थिती बनती है सामने देख लो 4 और 9 के लिए 4 की पावर अगर विसम है तो 4 ही रहेगा 4 की पावर सम लगा दो 6 हो जाएगा ना याद रहे तो 4 का स्क्वार 16 होता है ऐसे याद रखो 4 का क्यूब 64 होता है 9 का क्यूब जो भी होता है ठीक 731 होता है 9 का क्यूब 731 होता है तो विसम है तो वही रहेगा 9 का स्क्वार 81 होता है तो 1 हो जाएगा ठीक समझ गए मेरी बात इतनी बात आपको समझ में मेरी आ रही होंगी जब तीसरे point की बात करेंगे तो बताओ कौन कौन सा नंबर हो गए 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 0 हो गया, 1 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया और 9 हो गया, बचे ये 2, 3, 7, 8 ये जो 2, 3, 7, 8 है बड़ा खतरनाक नंबर है 2, 3, 7, 8 है ये बहुत ही खतरनाक नंबर है ये square में भी परिसान करते हैं, cube हों परिसान करते हैं और इसमें unit place हों परिसान करते हैं अब देखो 2, 3, 7, 8 पावर चार के बाद पुन्रा ब्रत्ती करते हैं मतलब रिपीट होता है रिपेटेशन स्टार्ट हो जाता है ये मैंने क्या कहा देखो एक, दो, दो का चार, तीन का आठ, चार का सोला, पांच का पत्तेश अब देखो, छे करोगे तो चार, चौशट, मतलब जो लास्ट में चार एक बार आ चुके हैं वही चार फिर आएंगे, वही चार फिर आएंगे वहाँ जिन्दगी भर चलता रहेगा तुम बैट जाओ और दो की पावर लिखते जाओ, तो चार आ गए हैं, वही चार आगे आते रहेंगे ऐसे ही तीन की पावर एक तीन, तीन की पावर दो नो, तीन की पावर तीन सत्ताई साथ, तीन की पावर चार क्यासी एक, तीन की पावर पाँच फिर तीन, ऐसे ही ये भी रिपीट होते रहेंगे फिर 7 की पावर 1, 7, 7 की पावर 2, 49, 7 की पावर 3, 3, 7 की पावर 4, 1 ऐसे ही 7 की पावर 5 पे 7 आचे रिपीट कर जाएगा चार के बाद ऐसे ही 8 की पावर 1, 8, 8 की पावर 2, 64, 4, 8 की पावर 3 कितना 2, 8 की पावर 4 कितना 6, 8 की पावर 5 कितना 8 ऐसे ही repeat कर जाएगा मतलब यह सब चीजे repeat कर जाएगी कितने power के बाद repeat कर जाएगी चार के बाद चीजे repeat कर जाएगी आप इसे रोग नहीं पाओगे यह ऐसे चलता रहेगा समझ गए तो आपको सिर्फ देखना होता है आपको खुद पता है हम सभी कुछ बनाते रही है सिर्फ देखते रहते हैं जो चीज हो जाती है वो सिद्ध हो जाती यह ऐसे होता है बस चाहे प्रकत की चीजे हो चाहे गड़ित की चीजे हो चाहे physics हो चाहे chemistry हो चाहे biology हो हम लोग कुछ बनाते नहीं है हम लोग सिब देखते रहते हैं कि ये बैक्टिरिया था, ये सिस्टम था जितना अभी चीज है सिब हम लोग देखते रहते हैं जितनी आँखे खुला रखोगे उतना आप सक्सिज होते रहोगे ये आज का परबचन था जितनी आँखें हम लोग खोल के चलते हैं उतना हम लोग वो चाईयों पर पहुंचते हैं जितनी आँखें हम लोग बंद करके चलते हैं उतना ही हम लोग अज्यानता की ओर रहते हैं हम लोग बात करते हैं यूनिट प्लेस के कुश्चन की चलो पहला नमबर एक क्वेश्चन 397 की पावर 9248 का यूनिट डिजिट बताना था हाना कैसे लगाएंगे देखों या ध्यान से यहां कितना है साथ है अब तो यार साथ वाला तुनियम तिसरा वाला है पहला वाला 0156 दूसरा वाला चारो नो पे था तीसरा वाला जो नियम था उसमें था बेटा 2, 3, 7, 8 मतलब हमें यह चार के बाद रिपीट करेगा मतलब यह साइकलिसिटी चलेगी 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4 और फिर 1, फिर 2 ऐसे घुमता रहेगा इसलिए इसको हम 4 से भाग कर देंगे अगर 4 से भाग करेंगे तो पूरा-पूरा कटके कुछ नहीं बचेगा मतलब यह 4 पर आ जाएगा जब 4 से भाग करेंगे तो यह कहां लोड के आएगा? यह ही मिलेगा तुमें 4 पर मिलेगा एक बचता, अगर एक बचता तो यहां मिलता, दो बचता तो यहां आता, तीन बचेगा तो यहां, जीरो बचेगा तो यहां तो इसलिए हम साथ की पावर चार चक करेंगे, तो कितना आएगा? वहन आएगा आई बात समझ में, चलो दूसरा देखो जैसे ले लिया मैंने, 9728 की पावर, 9, 3, 4, 5 इसको ले लिया, कितना लास में लिखा है बताओ, आठ है कितना लिखा है, आठ आप चार नंबरों को चेक कर लेना, 2378 वालों के लिए, अब देखो इसको चार से काटा, तो कितना बचा? एक बचा कितना बचा? एक बचा, एक पर यहां पहुचेगा, तो आठ की पावर, एक लेना है, कितना है? आठ हैंसर हो जाएगा तीसरा कुश्चन ले रहा है, यसे लिखा है, 3, 7, 3, 4, 5, 2 की पावर, लिख दिया, 9, 3, 8, 6 यह दिया हुआ है, लास्ट में कितना है? लास्ट में है 2, कितना है लास्ट में? लास्ट में है 2, पावर को 4 से डिवाइड करो, 4 से डिवाइड करोगे, 4 एक कम 4, कितना बचेगा? 2, मतलब यहां पर आएगा, 2 पे, तो 2 की पावर, 2 कितना हो गया? 4, एंसर कितना आ गया? 4 ये आरी बात समझ में question लिख दिया आपके सामने 3, 4 की power 97 multiply 3, 5 6 की power 97, 8 multiply 3, 2 4 की power 9, 2, 9, 3 find unit place सवाल है find unit place ये बोल दिया चलो कैसे लगाया जायेगा क्या है अब तीनों बाते ध्यान रखना पहला point, दूसरा point, तीसरा point ये दूसरे point में सिखाया है 4 के लिए क्या करते है power कैसी है odd है odd के लिए 4 का 4 ही रहता है एक 6 में क्या सिखाया ये पहला point बताया है पहले point में क्या बताया था 1, 5, 6, 0 कभी change नहीं होते है 6 है, 6 ही रहेगा इसमें क्या बताया था, 4 है कैसा odd है, क्या रहेगा, 4 रहेगा तो 4 24 में 4.16 कितना आया, 6 इंटो करो 24, फिर 4 से गुणा करोगे 4.16, 6 हैगा इसका अंसर हो जाएगा अगला कुशन है 9, 7 की पावर 3, 4, 8 गुणे 2, 9 3 की पावर 9, 7, 2 गुणे 5, 2, 8 की पावर 7, 2, 9 Find unit digit Find unit digit क्या करे हो कोई बताओ यहां कितना है, 7 4 से डिवाइड करो पूरा पूरा कड़ गया मनलब 7 की पावर 4 लेना है इसकी वालू क्या होती, 1 होती है ठीक, गुणे मैंने पूरा लिख दिया है जब 0 बसता है तो पावर 4 चेक करते है 0 पे कितना चेक करते हैं, लिख लो जब पूरा पूरा कड़ जाता है जब 0 बचे लिख लो पूरा, जब 0 बचे तो पावर 4 चेक करते हैं पावर 4 चेक करते हैं जब 0 बचे तो पावर 4 चेक करते हैं 1 बचे तो 1, 2 बचे तो 2 3 बचे तो 3, 0 बचे तो चार कैसे बच्छेगा, चार से डिवैट करोगे अब देखो तीन है तो इसको चार से काटोगे, पुरा-पुरा कट जाएगा तीन की पावर चार लोगे तो ये भी बनाएगा ठीक, ऐसे देखो इसको चार से काटोगे, तो 4, 68 ये थाइस एक बचेगा, तो 8 पौर ही कितना हो जाएगा, 8 तो answer हो जाएगा, 8 अगला कुश्य ले रहे हैं यसे लिखा है, 729 की पावर 348 माइनस 346 की पावर 9 297 find unit digit चलो इसको बता सकते हो क्या इसका answer को बता सकते हो क्या देखो हम समझाते रहें, आप लगाते रहो यहाँ जब लगाओगे, इसका तो आपका आगा 9 9 की पावर कैसा है, even 9 की पावर even पर 1 होता है 9 की पावर even पर कितना होगा 1 हो जाएगा माइनस 6 पर 6 रहता है 6 पर क्या रहता है, 6 रहता है अब तुम यहाँ पर confused होगा, कि अरे, माइनस 5 हो जाएगा क्या, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं सोचना है आपको सोचना है कि इसके पहले भी तो कोई नमबर रहा होगा इसके पहले भी तो नमबर रहा होगा, यह आखरी का है ना, यह बताओ कोई नमबर लिखे होते है यहाँ 1 होता है, यहाँ 6 होता है तो क्या, 1 में से 6 घडाते हो इधर से कैरी लेते हो ना तो यह 11 हो जाता है 11 में से 6 माइनस कर देते हो, कितना हो जाता है, 5 हो जाता है, पहले पड़ा तो इसलिए answer कितना हो गया, 5 हो गया यह बात ध्यान रगना, यहां से कोई number होगा ना इधर इधर से carry लोगे, तभी तो घटा होगे, बीना carry के कैसे घटा दोगे भाई जैसे लेलिया मैंने 346 की पावर 9372 माइनस 249 की पावर 7287 find unit place, अब क्या करेंगे इसमें, दुखो ध्यान से यहां कितना है, 6, 6 के लिए क्या होगा, 6 ही रहेगा, माइनस यहां कितना है, 9, कैसी पावर है, odd, कैसी है, odd, 9 पे क्या होता है, 9 रहता है अब देखो, इधर कोई न कोई नंबर रहा होगा, अब मालो इसे घटाना था, ऐसे 6 लिका है, ऐसे 9 दिखा है अब इसको देखना है, यहां पे कितना है, बीच में मैनस लगा है, तो यहां मैनस लगा दिया तो यह पता इधर से 16 करोगे न, 16 में 9 गया, 9, 7, 16 ऐसे करोगे न, इसलिए 7 एंसर आएगा यह किलियर होड़ा है, यह चीज, सही है, चलो, आगे बढ़ता हैं लोग अब मालो, कुश्चन आ गया, आपके पास कुश्चन आ गया 4, 3, 9, गुणे, 3, 7, 2, गुणे, 5, 2, N का यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट, एन प्लस 3 है तो, N का मान है पहला अप्शन, 2, दूसरा अप्शन, 4, तीसरा अप्शन, 6, चौथा अप्शन, नन जी आपको करा रहा हूँ, वो समझे जी उसके बाहर कुछ नहीं पढ़ना है विस्वास तो है हम पर, बस हमारे पास संख्या कम है, विस्वास की कमी नहीं है बच्चे हम पर विस्वास्त बहुत करते हैं, बस मेरे पास विद्यार्थियों की संख्या कम है तो कोई बात नहीं, यतने हैं, उतने नौकरी ले लेंगे तो ये चीज करने के लिए ये हमें निकालना है N प्लस 3 का मान कैसे होगा और थोड़ा आप लोग भी प्रमोशन कराओ मेरे एप्लिकेशन का जितने भी बच्चे आप पढ़ रहे हो, आप लोग कम से कम 2-3 लोगों को और बता दो अपनी तरब से कि यहाँ पर पढ़ने से चीज़े बहुत फैदा करेंगी और सेलेक्शन भी हो जाएगा और knowledge तो हाई है यहाँ आपके साथ धोखा नहीं होगा क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं, अगर हम ना पढ़ा रहे होते तो हो सकता है धोखा होता लेकिन हम है तो धोखा नहीं है, जो देखो जग दी से इसको कैसे solve करेंगे? तो 9 से 2 को गुणा करो, 9 दनी, 18 8 आठ आ गया, last में n है, मतलब 8n आ गया जो नहीं जानतों सीखो, 9 दनी, 18 18 में 8, 8 को n से गुणा किया, 8n बराबर, यहाँ लिखा, n प्लस 3 यह, अब तुम्हें यहाँ से सोचना है और कोई तरीका नहीं है कि bracket खोलोगे लग जाएगा इसका कोई तरीका नहीं है कि bracket खोलोगे लग जाएगा कि स्कौर कर दें, गुणा कर दें, नहीं, आपको सोचना है क्या सोचना है, कि यहाँ 2 रखा मैंने तो 8, 12, 16, किता बनेगा इससे, 6 बनेगा 8, 12, 16, 6 बनेगा, यहाँ 2 रखोगे 3, 2, 5 तो क्या 6 बराबर 5 होगा, नहीं, मतलब यह एंसर नहीं है 4 रखा, 4, 32, कितना बना, 2, 4 रखो यहाँ यहाँ 4, 3, 7, नहीं होगा, यह भी नहीं होगा 6 रखा, 8, 48, कितना या, 8 है 8, 48, कितना या, 8 है यहाँ 6-3, no, नहीं आया, यहीं भी नहीं होगा, कितना होगा, none बात आई समझ में, 4-3-3, क्योंकि लगातार पढ़ाने से अभी habit नहीं है, थोड़ा थकान लग जा रहा है गुणे, 4-3-n, यह है, का unit digit, का unit digit, दे रखा है सवाल में, n प्लस 2 है, n प्लस 2 है तो n का मान क्या होगा, तो n का मान होगा, तो पहला option है, 1, दूसरा option है, 8, तीसरा option है, 3, चौथा option है, 6 चरोगे, 6-3, 18, तो यह भी 8 ही अना हैगा, 8-n बराबर, n प्लस 2 लेना है, यह चीज इसके बराबर कर देनी है, ठीक 18, 8-n बराबर, n प्लस 2 कर देना है, अब देखो, 1 रखोगे, तो 8, यहाँ 2, 1, 3, नहीं होगा 8 रखोगे, 8, 64, 4, और 8, 2, 10, 0, नहीं होगा, 3 रखोगे, 8, 24, 4, 3, 2, 5, नहीं होगा 6 रखोगे, 8, 48, 8, और 6, 2, 8, कितना होगा, इस बार 6 हो जाएगा